तो हेलो केसे बेलकम बैक टू माइ न्यू ब्लॉग तो भाई आज हम लोग जा रहे हैं बिजली का बिल जमा करने जो भाई इस महीने बहुत ही ज्यादा आया है मतलब सायद मेरा मीटर खराब हो गया है उसी के कंप्लेंट करने के लिए में जा रहा हूं तो यार पावार हाउस पर चलो चलते हैं और देखते हैं कि उनसे बात करते हैं कि 800 रुपिया महीना आ रहा है पहले तो मेरा 200 200 300 आता था लेकिन डारेक्ट 800 समझ रहे हो तीन गुना दूग तो चलो चलते हैं आज कब लोग यही रहेगा आज देखते हैं क्या-क्या होता है तो चलो चलते हैं रास्ते में देखते हैं क्या-क्या खाने के मिलता क्योंकि घर से खाना खाने के बाद जूस पीना तो बहुत ही जरूरी है तो बहुत तगड़ी वाली लग रही है यार ज पढ़ी क्लाई बहुत मज़न रहा राजा फाई दूप तो बहुत झीआ यह रहा हम लोग गए ये रहा जहा यह खड़ी हो गई हमारी धन्नो ओ अधिक विजली जमा करना कुछ कम भी करवाना है को सुधार नहीं होगा अभी यहां आए और भाईया कह रहा है कि सुधार नहीं होगा देखते हैं क्या होता है सुधार होता है कि नहीं या मुझे पूरा पेड करना पड़ेगा तो भगवान के दया है अगर कुछ हो जाए तो भाई मेरा कमिशन मन जाएगा तुम दोस जानते ही हो यहां बात करने से पता ये चली कि भाई मेरा बिल सही है मुझे पता नहीं इतना महेंगा बिल कैसे आ सकता है यार मतलब कभी 210 पहले आता था फिर तो यहां पर अपील करने के लिए यहां कुछ समझ में नहीं है वो कहा है कि जो बिजली वाला जो है डेक्स्टॉप उसका फोटो यह वीडियो बना कर लाओ तो चलो वीडियो बनाते हैं पाइनली गई घर आ चुके और वीडियो बनाते हैं इसका हाई दो मिनट का वीडियो यार हाथ दर्द करने लगा अब चलो उसके पास चलते हैं और देखते हैं अधिकारी कहता क्या है भाई बिजली का बिल बहुत ही सही आ रहा है वह तो कहा है भाई तुम्हारा जीस तरह का चला उस तरह का ही हजार उपया प्लस आना चाहिए लेकिन आठ सोचा आ रहा है कोई ज्यादा है नहीं वो कह रहे हैं और मीटर भी हमको दिखाए हैं सारा चीज दिखाएं तो सारा चीज जो मैंने देखा वो मुझे सही लगा कि इतरा आना चाहिए भाई उतना ज्यादा नहीं है विजली कम विल लेकिन ठीक है अब लग रहा है अब इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए तो भाई धुक सोच रहा है यह तोड़ा आराम कर लो मैं पैसा लाय हो यहाँ पहले जमा कर दो विजली कम उसके के बाद कुछ बाते हैं जो सेयर करना चाहता हूं तो प्लीस वीडियो में बने रहा आठ सो एक रुपिया आठ सो दिया भाईया ने मान गए और यही होता है विजली का बिल भाई बहुत ही टेंसन यह तो मेरा आज तिन घंटा फूरा ले लिया यह मेरे यहां का फावर हाउस है तो मेरा भाई आज का तिन यहीं निकल गया तकरीवन बज रहें तीन अभी भाई धूप इतनी ज्यादा है मतलब बल्लू भाईया सब बाइक मांगे वह तो दे दिये वरना अगर बाइक नहीं हो तब पैदर आना पड़ता तब तो भाई हालत खराब हो जाएगा क्योंक बाई चलते हम लोग गर्णे का जूस पीते हैं ऐसारा धूख सारा डर्द सारा दुख हतम हो जायेगा तो चलते हैं और देखते हैं तो भाई अभी आया हम गंणे के दुकानपे जो गंणे के दुकान देख लो भाई तकरीबन 6-7 गिलाज जूस पिएंगे हम तो भाई जूस पिकर बहुत ही अच्छा लगा मज़ा आ गया अचलो चलते हैं बल्लू भई गाली देते हैं तो भाई घर अभी अभी आये हैं गन्ने का जूस बहुत ही अच्छा था अच्छा था तो यह है अनमोर क्या आप बीडियो आज नहीं डाला है जो कि इसको नहीं पता है तुम देखेतेल मेरा आज वीडियो मेरा देखे हो ना तो भाई आप दीखते हैं मम्मी क्या आज आग्या राता है जो पहला काम था दो-तीन घंटा तो भाई बिजली के बिल में लग गया वो कह रहा है बिजली का बिल एकदम सही आ रहा था मतलब वो कहने यह लगें कि तुम्हारा थोड़ा सा नर्वस हो गया कि इतना रहा है मेरत फिर भी 400 बश्राइब तो आठीशो में काम चल जा रहा है तो मैं फिर बात में ठीक कोई बात नहीं तब तक इतना चलाओ जब कोई जाएगा तुम्हारा सब सही हो जाए तब भाई जाने में जाना युकि उसके बात आया गन नहीं और रात के वज़े नहीं 11 मुझे बहुत ही इंपोर्टेंट काम था मतलब मैं चला गया था मामा वाँ थोड़ा इमर्जंसी वाली बात आगी दी तो भाई वो परसनल बात है जो आप लोग से शेयर नहीं कर सकता आई होप आज का ये वीडियो पसंद आयो पसंद आय जरू करिए नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब जरू करिए मिलते हैं कल के नए वीडियो में तब तक लिए थैंक्यू सो माच फार वाचिंग पाई